हाँ दो बच्छों हम तयार है अपनी नई वीडियो के साथ और टाइफ फाइफ की बारी है आज टॉपिक हमारे अड्मिशन ऑफ पार्टनर और कल्गुलेशन ऑफ न्यू रेशियो स्टीपुलेशन नंबर फोर जी हां हम आज बात कर रहें स्टीपुलेशन नंबर फोर की य जैसा कि हमारे दो पार्टनर थे पहले का नाम था हर्ष और दूसरे का नाम था जतिन और इनका जो रेशियो था था थ्री रेशियो टू ठीक है अब नया पार्टनर जो है उसका अकाश हमने जैसा कि पिछली वीडियो में आखा था उसके बहाब बहुत बढ़ रहे हैं जो भी दोगे मैं उसमें सबर कर लूँ आप देख सकते हो इनके expression कैसे कैसे हर्ष और जतिन वो खुश है और आकाश के expression बहुत अलग है चलिए शुरू करते हैं तो आकाश है अब उसने condition कुछ नहीं लगाई है लेकिन अब हर्ष और जतिन की तरफ से condition है और condition है कि हर्ष ज कुछ वेल से एंदर वो रष औरोने वो खुश है और जतिन विय्वेडर ओफ और जतिन की तरफ चुठ पवील दोब न Θम है काश है और जवर न भजके लोगास है बाट Of HIS Share His Share यहां पर HIS Share से मतलब कीस का हुआ? का हर्च का पर his share मतलब हुआ24 हर्च का शेयर यहां पर his share मतलब हुआ Jatin का शेयर 2 आपउट 5 हर्च 2 आपाउं 5 हर्च देगा 1 आपाउन 4 किसका? 3 आपाउट 5 का? ship 2 का अपने शेयर और जतिन बिल सरंडर, जतिन देगा 1 upon 5 ओफिस शेयर 2 upon 5 का 1 upon 5th in favor of, in favor of आकाश, ठीक है, आकाश के favor में जतिन देगा 3 upon 5, sorry, हर्ज देगा 3 upon 5 और जतिन देगा 2 upon 5, ठीक है, तो, new share, हर्ज का नया share, होगा, हर्ज का share था 3 by 5, 3 by 5 में से हर्ज देने वाला है, आकाश को, कितना, 1 upon 4 of a share, 1 upon 4 of a share का मतलब हुआ, 1 upon 4 multiply 3 upon 5 is equal to 3 upon 20, क्या मतलब हुआ, 3 upon 20, तो 3 upon 5 में से 3 upon 20 चला जाएगा, हर्ज के share में से अकाश के लिए, तो यह हो गया, LCM, 20, 5, 4, 20, 4, 3, 12, माइनस 3 is equal to 9 upon 20, ऐसे ही, जतिन का new share क्या होगा, जतिन's new share, जतिन का share था, 2 upon 5, माइनस, यह लेंगे, 1 upon 5 of 2 upon 5, 1 upon 5 into 2 upon 5, तो यहोगा, 2 upon 25, ठीक है, तो 2 upon 5, माइनस 2 upon 25, is equal to, LCM, 25, 5, 5, 25, 5, 2, 10, माइनस 2, यह लेंगे, 8 upon 25, अकाश का share कितना होगा, अकाश को कितना कितना मिल रहा है, अकाश को मिल रहा है, 3 by 20 हर्ट से, 2 by 25, जतिन से, तो 3 by 20, प्लस, 2 by 25, इन दोनों को क्या करना है, प्लस, तो LCM, आ जाएगा, 100, 25 is a 100, 5, 3 is a 15, प्लस, 25 is a 100, 4 is a 8, 15 और 8, 23 upon 100, तो हमने आकाश का नया share हिका लिया है, तो अब तीनों का share पहले रखते हैं, हर्ट, रेशियो, जतिन, रेशियो, प्लस, प्लस, ठीक है, LCM, आ जाएगा, 100, 25 is a 100, 9, 5 is a 45, रेशियो, 25, 4 is a 100, 8, 4 is a 32, रेशियो, 23, तो यह हो गया, इन पार्टनर्स का, new ratio, फटा फट से इसको revise कर लेते हैं, हर्श और जतिन, दो पार्टनर हैं, इनका ratio 3, ratio 2, आकाश आ रहा है, लेकिन, आकाश का share missing है, I repeat, आकाश का share missing है, अब तक की वीडियो में आप देखा होगा, कि आकाश का share हम 1, 5 ले करके चलते थे, लेकिन, यह 1, 5 नहीं दिया हुए, इसकी जगे यहां पर condition यह गी हुई है, कि हर्श विल सरेंडर 1, 4th of his share in favor of आकाश, और जतिन, विल सरेंडर 1, 5th of his share in favor of आकाश, ठी 3, 5th, 3, 5th का 1, 4th, हो गया 3, 20, यह जाएगा आकाश के पास, ठीक है, तो 3, 20 माइनस करने के बाद हर्श के share में से, हर्श का निया share आगे 9, 20, जतिन का निया share आएगा, तो जतिन के share में से, हम उसका 1, 5th share, यानि कि 2, 5 जतिन का share, multiply 1, 5 is equal to 2, 25, वो कर देंगे, जतिन के share में से, बाइनस, जतिन का share 2, 5, माइनस 2, 25, लेके या जाएगा, 8 अपॉं, 25, और आकाश का share निकालने के लिए, जी हाँ, इसमें इंपोर्टन चीज है, कि हर्श जो सरंडर करेगा, जतिन जो सरंडर करेगा, इन दौन पार्ट किसको सरंडर किया जा रहा है, आकाश को, ठीक है तो ये दौनों आकाश के share में add होके आजाएगा, 23 by 100, ये आकाश का नया share है, 15 हो का LCM लेके हमारा नया share आजाएगा, 45, 32, 23, अब एक practice question आपको दिया जा रहा है, फिर से, ratio है 2 by 1, जो नया partner आ रहा है, उसका share तो missing हो नहीं है, तो इसमें हम ये लिखेंगे, हर्ष, surrender one fourth of his share and जतिन surrender one fifth of his share ठीक है, in favor of आकाश तो आपको इस question का answer देना है comment box में, और हमने जो type 3 discuss किया था, type 3 का एक question आप से पूचाता है कि उस question में two ratio one था, नया partner one third के लिए आ रहा था, लेकिन वो three ratio two में अपना share ले रहा था, तो इसका solution है कि हर्ष जो है, वो three fifth of one third देने वाला है, और जतिन two fifth of one third देने वाला है, यानी one upon third को three two में हम distribute कर लेंगे, हर्ष क जो नया share होगा, वो होगा two by third में से three by fifteen minus करेंगे तो वो आएगा हमारा seven upon fifteen, जतिन का जो share है one upon three, उसमें से minus करना पड़ेगा two upon fifteen, जतिन का new share हो जाएगा three upon fifteen, तीन रोक lcm लेके seven fifteen, three fifteen, और one five, lcm आजएगा fifteen, तो ये new ratio हो जाएगा seven three five, comment box में इसका